उन्नीस हजार छः सौ के उस फैक्टर का योग बताइए जो 140 के गुणज है, मल्टीपल है। तो ऐसे सवालों के लिए आपको क्या करना होगा, इसका भी अभाज्य गुणनखंड निकालना होगा और इसका भी अभाज्य गुणनखंड निकालना होगा। तो एक सौ ये उन्नीस हजार जो छः सौ है, इसको तो हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, इस एक सौ छियानवे किसका स्क्वायर होता है, चौदह का स्क्वायर होता है। किसका स्क्वायर होता है, चौदह का स्क्वायर होता है। चाहे चौदह गुने चौदह लिखो, चाहे चौदह का स्क्वायर लिखो। और सौ को मैंने बताया है कि दो के पावर दो गुने पाँच के पावर दो लिखना, ठीक है। इसको अगर मैं तोड़ूं इस चौदह को, तो दो गुने क्या करेंगे, सात का स्क्वायर गुना दो के पावर दो गुने पाँच के पावर दो। इसका मतलब है कि ये दो पर भी स्क्वायर है और सात पर भी स्क्वायर है, तो ये दो का स्क्वायर गुने सात का स्क्वायर गुने दो का स्क्वायर गुने पाँच का स्क्वायर उतारते चले गए। अब यहाँ हम आते हैं कि दो के पावर दो है, यहाँ भी दो के पावर दो है, तो जब हमारा बेस समान हो तो पावर क्या हो जाते हैं, जुट जाते हैं घातांक के नियम से। तो ये दो का पावर चार हो जाएगा गुना पाँच के पावर दो गुने सात के पावर दो। अब इस एक सौ चालीस को भी हम लोग तोड़ लेंगे, तो एक सौ चालीस को हम लोग तो ऐसे भी लिख सकते हैं चौदह गुने दस, चौदह दहा का एक सौ चालीस, ये हो गया दो गुने सात गुने दो गुने पाँच। प्राइम नंबर में ला लिए सबको, तो ये हो गया दो के पावर दो गुने पाँच गुने सात। अब यही आपको यहाँ लिखकर देखिए कैसे एक ट्रिक बताता हूँ। ये दो के पावर दो और गुना पाँच के पावर एक गुने सात के पावर एक है। आपको क्या करना है कि दो के पावर दो से दो के पावर चार तक पूरा ओपन कर देना है, यानी दो के पावर जोड़ है ना, तो दो के पावर दो जोड़ दो के पावर तीन जोड़ और दो के पावर चार तक चले गए। समझ में आई चीजें नहीं? मैं क्या कर रहा हूँ कि यहाँ से उठाना है और यहाँ पे ले आकर समाप्त कर देना है, उसको पूरा खोल देना है। उसी तरह से एक गुना हो गया आपको, पाँच के पावर एक है तो पाँच के पावर एक गुने जोड़ पाँच के पावर दो, यहाँ से उठाए यहाँ पर ला के पटक दिया, फिर गुना सात के पावर एक से उठाया और सात के पावर दो पर जाकर और जोड़े यहाँ ये हो गया हमारा। अब इसको क्या कर लेंगे हम लोग, जोड़ लेंगे। ये दो के पावर चार है तो ये हो गया सोलह, और ये दो के पावर तीन है तो इसका मतलब होता है आठ, सोलह आठ चौबीस और चार अट्ठाईस, अट्ठाईस गुना ये हो गया पाँचा पच्चीस आ एक, पाँचा पच्चीस आ पाँच, पाँचा पच्चीस आ पाँच तीस गुना सात सत्ते उनचास आ सात छप्पन, इसको गुना कर लीजिए, वही उसका आंसर हो जाएगा। प्रश्न में पूछा है कि यदि n बराबर यानी संख्या बराबर फोर टू दी पावर ग्यारह plus four to the power twelve plus four to the power thirteen plus four to the power fourteen, तब n के कुल कितने धनात्मक गुणनखंड होंगे, यानी गुणनखंडों की संख्या इसमें बताना है। बहुत ही इजी है, आप लोग इतना देखकर डरो मत, पावर देखकर। आप बताओ कि इसमें हम क्या कॉमन ले लें, चार के पावर ग्यारह, four to the power eleven को हम लोग कॉमन ले लेते हैं तो ये तो निकल ही गया, तो इसके जगह पर क्या हो गया, क्योंकि भाग दिया जाता है तो ये हो गया हमारा एक, क्योंकि फोर टू दी पावर ग्यारह बाटा फोर टू दी पावर ग्यारह कट के कितना हो गया एक। अब फोर टू दी पावर बारह बाटा फोर टू दी पावर ग्यारह, तो जब बेस समान होता है तो घातांक के नियम से भाग में पावर क्या हो जाते हैं, घट जाते हैं। तो बारह में से ग्यारह घटेगा एक, यानी ये हमारा हो गया कितना, चार के पावर एक। ठीक है ना, आप समझ में आ गई बातें ना। ये हो गया चार के पावर दो, आ ये हो गया चार के पावर तीन। बातें सब समझ में आ गई, एक एक, एक चीज सिखा दिया घातांक के नियम से। उसके बाद आपको क्या करना है कि इस जो ये जो हमारा फोर टू दी पावर ग्यारह है, तो आप जानते हैं इस चार को हम तो ऐसे भी लिख सकते हैं ना, दो के पावर दो भी लिख सकते हैं। अभी है कि ना, चार है कि नहीं, दो दूनी चार, और उसका पावर ग्यारह। बात थोड़ा ध्यान रखिएगा। तो अब ये कितना हो गया जी, दो के पावर के ऊपर पावर भी गुना कर लेते हैं, जब पावर के ऊपर एक पावर है उसके ऊपर भी पावर है तो इसको भी गुना कर लेते हैं, यानी इस फोर टू एलेवन को, फोर टू दी पावर एलेवन को हम लोग दो के पावर कितना लिख सकते हैं, बाईस भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत, कोनो दिक्कत, कोनो समस्या। और गुना हो गया, इसको अब जोड़ लीजिए, ये हो गया चार चौका सोलह, सोलह चौका चौसठ, आ ये हो गया सोलह, चौसठ और सोलह कितना हो गया जी अस्सी, आ चार चौरासी या एक पचासी। इस पचासी को हम लोग भी अभाज्य संख्याओं के रूप में लिख लेंगे। हमने इस चार को भी अभाज्य संख्याओं के रूप में लिख लिया, ला लिया कि नहीं। दो के पावर कितना हो गया ये बाईस हो गया, ये पचासी है तो ये हमारा कितना हो जाता है, पचासी को तोड़ोगे तो पाँच गुने सत्रह, सत्रह पंचे पचासी, यानी पाँच गुने हो गया सत्रह। तो गुणनखंडों की संख्या निकालनी है तो आप सभी जानते हैं कि क्या करते हैं, एक एक जो है पावर जो है जोड़ देते हैं। तो बाईस एक तेईस, आ ये हो गया आपको दो, आ ये भी हो गया दो, तो तेईस दूनी छियालीस, छियालीस दूनी नाइन्टी टू, यानी इसके कितने धनात्मक गुणनखंड होंगे नाइन्टी टू। ठीक है, एक और शानदार कॉन्सेप्ट समझेंगे, किसी संख्या के पूर्ण वर्ग गुणनखंड। जैसे पूछ देगा संख्या 16 के पूर्ण वर्ग, पूर्ण वर्ग गुणनखंड कितने हैं, नहीं तो पहले चलो बेसिक से ही समझाता हूं। 16 के गुणन, सोलह के गुणनखंड कौन कौन होगा, एक होगा, क्योंकि ये यूनिवर्सल गुणनखंड होता है कि हर, हर एक संख्या का एक गुणनखंड होता है। दो के पहाड़े में भी सोलह है, तीन के पहाड़े में नहीं है, चार के है, पाँच में नहीं है, छः में नहीं है, सात में नहीं है, आठ में है, और इसके बाद एक ही बार जाकर सोलह के पहाड़े में है। तो अब आपसे पूर्ण वर्ग पूछ रहा है, तो आप जानते हैं कि एक पूर्ण वर्ग है, क्योंकि एक में एक से गुना करेंगे तो एक ही आएगा। उसी तरह से आपका क्या है, चार है, क्योंकि दो में दो से गुना करेंगे तभी जाके चार प्राप्त होगा। सोलह भी है, क्योंकि चार को चार से गुना करेंगे तो सोलह प्राप्त हो गया। यही होता है पूर्ण वर्ग का मतलब, उसी अंक से उसी आठ के लिए कोई ऐसा अंक नहीं जो बना है जो उसी से उसी से गुना कर दे तो आठ आ जाए, आ जाएगा। एक में एक से किए तो एक ही हो गया, दो में दो से किए तो चार हो गया, तीन में तीन से किए तो नौ आ गया, लेकिन आठ पार हो गया, नौ आया ही नहीं। तो पूर्ण वर्ग की संख्या कितनी हो गई आपको जी, एक दो तीन, तीन हो गई ना। तो ये तो रहा बेसिक कॉन्सेप्ट, आप निकाल के देखोगे कि कौन कौन है। अब, अब बड़ा नंबर हो जाए तो आपका मैथ घास चरने चला जाएगा, मैं बार बार कहता हूँ। तो अब इसका एक शॉर्ट ट्रिक है। अब कैसे, तो मैंने सारे चीजों को अभाज्य गुणनखंडन जो है, मैंने शुरू में ही बोला था कि ये बहुत सारे हिसाबों को बनवाता है अभाज्य गुणनखंडन। देखने के लिए छोटा में है लेकिन काम इसका बहुत बड़ा है। सोलह को आप तोड़ोगे तो दो अठे सोलह, दो चौका आठ और दो दूनी चार, यानी दो के पावर चार हो गया। तो अब इसी में खेला इसके पावर में ही। अब इसके पावर को आधा कर दो, पावर को आधा कर दो, इस पावर को आधा कर दो, power by two plus one. तो पावर कितना है यानी घात कितना है, चार है, चार बटा दो जोड़ एक, यानी दो दूनी चार, दो एक तीन, यानी इस चार को आधा करते तो दो हो जाता, उसमें एक जोड़ते तो तीन, वही तो तीन हमारा आया है। समझ में आ गई बातें, ठीक है। एक और बात ध्यान रखेंगे, पावर पे ही है, अगर ये अगर जो दो का पावर जो चार आया है, ये है क्या है, सम संख्या है। जब यहाँ सम संख्या रहेगा तो सम संख्या बटा दो जोड़ एक कर देंगे, ठीक है, बात समझ में आई। और मान लीजिए अगर कोई हिसाब हम बनाएंगे आप आगे, दो के पावर पांच हो जाए तब क्या करोगे, ये दोनों में अंतर है, सम संख्या आएगा तो आधा करके एक जोड़ देना। अब यहां पे मान लीजिए दो के पावर पांच है तो आप इसको तो जोड़ोगे तो पांच बटे दो अढ़ाई और एक जोड़ोगे तो साढ़े तीन, उसको पॉइंट में नहीं लिखना है, पूर्ण संख्या लिखना है, ठीक है। तो इस स्थिति में हम क्या करेंगे, आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ आपको जो है एक जोड़ देना है इसमें, अब बाटा दो कर देना है। तो पांच एक छः, छः बटे दो, यानी इस स्थिति में हम लोग तीन लिखेंगे। समझ में आ गया। अगर किसी का पावर दो के पावर एक है, ये विषम संख्या हो गया ना, ये सम संख्या था तो आधा करके एक जोड़ना है उसमें। अगर विषम संख्या रहेगा तो एक जोड़ के तब आधा करना है। जैसे दो के पावर एक आ गया तो हम इसमें विषम संख्या है, यानी एक और जोड़ लेंगे तो एक जोड़ एक दो और दो बटे दो एक, समझ में आ गया। नहीं तो ऐसे नहीं कर सकते हैं कि एक बटे दो आ करके इस तरह से, तो ये कितना हो गया आपका, मान लीजिए इस तरह करते जो यहाँ नियम है तो ये हो गया आधा या एक डेढ़, इस तरह से नहीं, मैंने दशमलव वशमलव में नहीं लेना है, पूर्ण संख्या लेना है, समझ में आ गया। तो वही चीज आए, बस सम संख्या रहे तो सम संख्या बटा दो जोड़ एक, और विषम संख्या रहे तो विषम प्लस वन बाई टू, ठीक है। अब उसी तरह से चलिए देखते हैं नब्बे का हम लोग, ठीक है। एन बराबर two to the power nine Guna three to the power seven multiply five to the power four into seven to the power three, तब एन कितने पूर्ण वर्ग संख्याओं द्वारा विभाज्य है। तो वही लॉजिक द्वारा मतलब कितने विभाज्य हैं, यानी विभाज्य का मतलब उसके गुणनखंड। तो अभी मैंने बताया कि दो के पावर नौ है, ये विषम संख्या है, क्या है विषम संख्या में क्या करेंगे, एक जोड़ के तब बटा दो करेंगे, नहीं तो एक कितना हो गया नौ एक दस, दस के आधा पाँच, ये भी विषम संख्या है तो सात एक आठ, आठ बटे दो चार, ये सम संख्या है, आधा करके एक जोड़ देंगे तो आधा इसका दो होगा, दो में एक जोड़ेंगे तीन, ये क्या है विषम संख्या है तो एक जोड़ के आधा कर देंगे तो तीन एक चार, अब बटा दो कितना हो गया दो, तो पाँच चौका बीस, बीस तिहाई साठ, साठ दूनी एक सौ बीस, ऑप्शन नंबर ए।